यहाँ पर आपको फेस कलर ग्रेडिंग पे आपको क्लिक करना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर देख सकते हो कि कमाल की तरीका से हमारा फोटो गोरा हो चुका है। अब इसका यहाँ से बिफोर आफ्टर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे बिफोर और आफ्टर, बिफोर आफ्टर यहाँ पर आप देख सकते हैं। पहले इस तरीके से था और अभी कुछ इस प्रकार से है। तो दोस्तों वीडियो का इंट्रो देख के तो आप समझ ही गए होंगे कि किस लेवल का एक्शन हम आपको देने वाले हैं। एक्शन वो जो ज़बरदस्त हो, एक्शन वो जो आपके कामों को आसान करे, जो एक्शन की आपके लिए परफेक्टली वर्क करे, आप जैसा आप चाहो वैसा काम करे। यानी कि आप अपने फोटो से रिलेटेड कोई भी काम कर सकते हो इस एक्शन में। आप डायरेक्टली किसी भी फेस को, कितना भी डार्क फोटो हो, आप उसको ईजिली 15 से 10 सेकंड के अंदर आप बड़े ही आसानी से फेस को क्लीन कर सकते हो। उसके साथ साथ इसमें हम बताए हैं कि कैसे आप ज्वाइंट फोटो बना सकते हो, कैसे आप इसमें पासपोर्ट साइज फोटो बना सकते हो। इसमें सभी पासपोर्ट साइज से रिलेटेड, फोटो से रिलेटेड सभी एक्शंस आपको मिलेगा। इसमें आप पिंपल भी रिमूव कर सकते हैं। तो इस वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखना दोस्तों, और आपको पता चलेगा कि इस वीडियो को देखने के बाद आपको वाकई में लगेगा कि हाँ ज़बरदस्त वीडियो था। और इस वीडियो में हम बताएंगे कि कैसे आप एक्शन फाइल को डाउनलोड भी कर सकते हैं। उससे पहले आपको बताएंगे कि इस एक्शन को आपको कैसे यूज करना है, कैसे काम करता है एक्शन। बड़े ही आसानी से आप इस एक्शन को प्ले कर सकते हो। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। और शुरू करने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो पर अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और एक लाइक वीडियो को जरूर कर दें। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर सबसे पहले हम आपको अभी बताएंगे कि आप फेस को क्लीन कैसे कर सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास जो एक्शंस फाइल है वो यहाँ पर आपको दिख ही रहा होगा, लेकिन यहाँ पे सबसे ऊपर में एक ऑप्शन मिलेगा फेस वाइट का। तो सबसे पहले हम फेस क्लीनिंग के ऊपर ही काम करके आपको बताते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक फोल्डर्स है, उसमें कई सारे फ़ोटोज़ आपको देखने को मिलेगा जो कि थोड़ा सा डार्क स्किन वाला फ़ोटो है। तो यहाँ पर हम किसी एक फ़ोटो को ले लेता हूँ, ठीक है, और अपने फोटोशॉप में इस प्रकार से इसे ओपन कर लेना है, ठीक है। और ओपन करने के बाद यहाँ पर इसको यूज करने का तरीका अभी मैं आपको बताता हूँ। अब आपको वीडियो को ध्यान से देखना है, क्योंकि अभी हम जो बताएंगे आपको इसमें आपको सभी एक्शन को बारी बारी से बताएंगे कि कैसे किस एक्शन को यूज किया जाता है, ठीक है। सबसे पहले यहाँ पे ऊपर में आपको दिखेगा फेस वाइट का एक एक्शन, इस पर आपको सबसे पहले क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप देखेंगे कि आपके पास एक ब्रश टूल का यहाँ पे साइज आ जाएगा, ठीक है। और ऊपर में आप देखेंगे यहाँ पर आपका नॉर्मल रहना चाहिए और ओपेसिटी यहाँ पे 100 और फ्लो भी यहाँ से 100 होना चाहिए, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे टूल्स बार में दोनों ऊपर नीचे वाइट हो गया है। तो इसको आप अगर वाइट ना रहे तो आप वाइट ज़रूर कर लें। वाइट करने के लिए सिंपल आपको ऊपर में क्लिक करना है, यहाँ से आप वाइट सेलेक्ट कर लें और नीचे में क्लिक करना है और यहाँ से वाइट सेलेक्ट कर लें, ठीक है।
तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपल से अभी हम इसके फेस के ऊपर अप्लाई करने वाला हूँ बड़े ही आसानी से। मतलब फेस वाइट पे क्लिक किया, उसके बाद डायरेक्टली यहाँ पे इस पर हमने फेस पर इसको कुछ इस प्रकार से अप्लाई करेंगे। तो अप्लाई करने के साथ आप देख रहे होंगे कि थोड़ा सा वे फेस हमारा वाइट हो रहा है, ठीक है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं। दोस्तों एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि इस ब्रश का साइज को आपको थोड़ा सा बड़ा छोटा करके यूज करना पड़ेगा, क्योंकि अलग अलग एरिया में अलग अलग तरीका से आपको छोटा बड़ा करने की ज़रूरत होगी। तो इसको छोटा बड़ा करने का जो यहाँ पे कीबोर्ड में जो ये आप ऑप्शन देख सकते हो, कुछ इस बटन की मदद से आप इस ब्रश का साइज को बड़ा और छोटा कर सकते हो। ये कीबोर्ड में ये ऑप्शन है। अगर आप कीबोर्ड ऑप्शन में नहीं करना चाहते हो तो यहाँ से भी आपको एक ऑप्शन मिलेगा जहाँ पर आप यहाँ से अपना मास्टर डायमीटर को यहाँ से छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमारा फेस जो है पूरी तरीके से मैं पेंट कर चुका हूँ। दोस्तों सबसे बड़ी बात यह है कि इस जब फर्स्ट स्टेज में जब फेस वाइट का ऑप्शन क्लिक करते हैं तो यहाँ पे अपने फेस को अच्छी तरीक़ा से आप पेंट कर लें, ताकि जो भी एरिया सेलेक्ट होगा वो अच्छी तरीक़ा से आपका फेस क्लीन हो सके। उसके बाद आपको क्या करना है, जब फेस यहाँ पे पेंटिंग का काम, ब्रश चलाने का काम पूरा हो जाए तो यहाँ पर आपको फेस कलर ग्रेडिंग पे आपको क्लिक करना है। आप जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर देख सकते हो कि कमाल की तरीका से हमारा फोटो गोरा हो चुका है। अब इसका यहाँ से बिफोर आफ्टर आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे बिफोर और आफ्टर, बिफोर आफ्टर यहाँ पर आप देख सकते हैं। पहले इस तरीका से था और अभी कुछ इस प्रकार से है। आप थोड़ा सा इसको अगर और ज़्यादा इसको अगर आप वाइट करना चाहते हो तो एक बार आप यहाँ पे फेस कलर ग्रेडिंग पे एक बार दोबारा से आप क्लिक कर सकते हैं। अब यहाँ पर देख सकते हैं कि ये पूरी तरीका से फोटो क्लीन हो चुका है। अब यहाँ पर अगर आप चाहते हैं कि इसका फेस का जो है कि वाइटनेस बहुत ही ज़्यादा है, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि वीडियो अगर आपको पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। उसका लाइट कम करने के लिए यहाँ से आपको एक्शन में लेवल का एक ऑप्शन मिलेगा। इस लेवल वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। यहाँ पर आपके पास लेवल का एक ऑप्शन ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि कुछ इस प्रकार से इसको इसका लाइट को आप कंट्रोल कर सकते हो, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो कुछ इस प्रकार से आप अपना लाइट को कंट्रोल करें और उसके बाद क्या करना है, यहाँ से इसको ओके कर देना है। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि नीचे में जो ये ओपेसिटी है ये क्या है हम आपको बताते हैं। ओपेसिटी का मतलब होता है अगर हम यहाँ पे 50% ओपेसिटी रखेंगे तो हमारा फेस का जो क्लीनिंग था वो 50% हो गया। 80% में कुछ इस प्रकार से है और 100% में कुछ इस प्रकार से है और उसी प्रकार से यहाँ पे 20% भी है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं। अभी हम 20% में इसको ओपेसिटी रख के बिफोर आफ्टर करता हूँ तो यहाँ पे देखिए बिफोर और आफ्टर थोड़ी सी इंक्रीजमेंट 20% में है और 50% में करेंगे तो बिफोर आफ्टर बिफोर आफ्टर यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो अभी हम 100% में ही रहने देता हूँ। आपको आवश्यकता अनुसार अपने फेस को क्लीन कितना रखना चाहते हो, कितना वाइट करना चाहते हो, वो आप यहाँ से पूरी तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। चलिए अब बात करते हैं कि यहाँ पे नीचे में लिखा हुआ है लिप कलर। अब यहाँ पे लिप का कलर आप यहाँ पे इसमें चेंज कर सकते हो। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हो इनका लिप का कलर बहुत ही ज़्यादा वाइट है। तो इसको क्या करेंगे, इसमें लिप का कलर देने के लिए सिंपल से आपको यहाँ पे लिप कलर पे आपको क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ब्रश का एक साइज आ चुका है। अब इसको छोटा बड़ा करने के लिए वही ऑप्शन आपको यूज करना है, कीबोर्ड में ये शॉर्ट कमांड आपको यूज करना है। आइए तो यहाँ पे आप इस इसकी मदद से आप यहाँ पे डायमीटर मास्टर की मदद से आप इसको ब्रश को छोटा बड़ा कर सकते हैं। तो फिलहाल यहाँ पर अभी मैं इसको अपने हो यहाँ पे लिप में जो है कि इसको आराम से इसको पहले पेंट कर लेता हूँ मैं। दोस्तों लिप का कलर को पेंट करते समय आपको एक बात का ध्यान में रखना पड़ेगा कि जैसे कि इसका जो लिप का कलर होता है उसको आप थोड़ा सा अच्छे ढंग से धीरे धीरे आराम से इसको पेंट करेंगे, उससे क्या होगा कि आपका ये जो ओरिजिनलिटी है ये बना रहेगा। यानी कि अगर आप इसको थोड़ा सा ऐसे ऐसे लेधरा देंगे तो इससे क्या होगा कि आप इसका क्वालिटी ख़राब हो जाएगा, अच्छी नहीं लगेगा देखने में, ठीक है। और आप रेड कलर को यहाँ पे जाना चाहो आप इस प्रकार से इसे पेंट कर सकते हो। उसके बाद क्या करना है कि यहाँ पर देख सकते हो कि हमारा लिपस्टिक लग चुका है। अब अगर हम चाहते हैं कि इस लिपस्टिक के कलर को चेंज करना चाहते हो तो सिंपल से यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा लिप कलर चेंज, इस पर आपको क्लिक करना है। क्लिक करते ही यहाँ से आपके पास ढेरों ऑप्शन आ जाएंगे। आप जो भी कलर लेना चाहते हो वो कलर आप यहाँ से बड़े ही आसानी से अपने लिप कलर की मदद से कलर चेंज कर सकते हैं। अब यहाँ पर जब ये फोटो का काम कंप्लीट हो जाए तो इस कंप्लीट वाले बटन पे आपको जरूर से क्लिक करना है। तो यहाँ पर आपको क्लिक कर देना है। इससे क्या होगा कि हमारा ये फोटो लॉक हो जाएगा जेपीजी में, ठीक है। अब यहाँ से ये ऑप्शन मिलेगा आपको सेव जेपीजी। अगर आप इस फोटो को सेव करना चाहते हो तो सिंपल से आपको सेव बटन पे सेव जेपीजी पे क्लिक करना है। यहाँ से आपको लोकेशन सेट करना है और यहाँ पे फाइल का नाम देना है और उसके बाद यहाँ से फॉर्मेट आपको सेलेक्ट करना है। ऑलरेडी यहाँ पे जेपीजी सेलेक्ट रहेगा, लेकिन अगर आप चाहते हो कि किसी दूसरी फॉर्मेट में आप इसको सेव करना चाहते हो तो यहाँ से आप फॉर्मेट को सेलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पर आप सेव वाले बटन पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर आप जो भी इस लोकेशन सेट किया हुआ रहेगा, जो नाम आप दिए रहेंगे उस पर ये डायरेक्टली सेव हो जाएगा। दोस्तों अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि इसके नीचे यहाँ पे सेव जेपीजी के बाद यहाँ पे ऑप्शन आता है आपके पास A four in two photo, A four in four photo. ये हो गया हमारा ए फोर साइज में चार फोटो का साइज बनाने के लिए। अब साइज से रिलेटेड हम आपको अभी बाद में बताएंगे। सबसे पहले इसमें जो इम्पोर्टेंस है वो है कि यहाँ पे ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट, इस पर हम चले आते हैं। अब ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके पास एक डायलॉग बॉक्स खुलेगा ब्राइटनेस एंड कॉन्ट्रास्ट का। इसको इसकी मदद से आप यहाँ से बड़े ही आसानी से आप ब्राइटनेस कॉन्ट्रास्ट को बढ़ा सकते हैं। चलिए ये हो गया ऑप्शन। आप यहाँ पे दूसरी कलर ऑप्शन है यहाँ पे आई कलर चेंज। अगर आप यहाँ पर किसी भी फोटो का आई का कलर यानी आंखों का कलर को चेंज करना चाहते हैं तो सिंपल से आपको यहाँ पे आई कलर चेंज पे क्लिक करना है। आप क्लिक करते ही यहाँ पे कुछ इस प्रकार से आपके पास कलर एक अजीब सा कलर देखने लगेगा। तो आपको क्या करना है, कीबोर्ड में कंट्रोल आई प्रेस करना है। आप कंट्रोल आई प्रेस करते ही नॉर्मली फोटो जैसा था आपका वैसे ही हो जाएगा, लेकिन आपके सामने एक ब्रश ऑटोमेटिक सेलेक्ट सेलेक्ट हो जाएगा। और उसके बाद क्या करना है, आपको अपने आंखों पे कुछ इस प्रकार से आपको ड्रॉ कर देना है, कुछ इस प्रकार से।
ठीक है। तो अब यहाँ पर देख सकते हो कि आंखों का कलर हमारा चेंज हो गया। अगर आप चाहते हो कि आंखों का कलर का कोई दूसरा कलर देना चाहते हो तो आपको लेयर पैनल को एक्टिव करना पड़ेगा। लेयर पैनल विंडो में जाके लेयर पैनल को खोलेंगे और यहाँ से आप देख सकते हो कि जो भी आंखों में कलर यहाँ पे लगा हुआ है वही कलर यहाँ पे लेयर पैनल में भी लगा हुआ है। अभी आपको क्या करना है, इस पर डबल क्लिक करना है इस कलर में और उसके बाद यहाँ से आप कोई भी कलर दे सकते हैं बड़े ही आसानी से। यहाँ से आप कलर को सेलेक्ट कर सकते हो। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं, अब यहाँ पे आंखों का कलर हमारा चेंज हो चुका है। तो अब यहाँ पे बारी आता है, यहाँ पे देख सकते हो फ्लैटन इमेज का। अब फ्लैटन इमेज क्या होता है अभी हम आपको बताते हैं। सबसे पहले अभी हम लेयर पैनल को यहाँ से ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि ये अभी फ्लैटन इमेज नहीं है। यहाँ पर अगर आप इसको इस प्रकार से हाइड और शो करेंगे तो कुछ इस प्रकार से आपको दिखेगा, लेकिन यहाँ पे दो लेयर में है। अगर आप चाहते हो कि इसको कुल मिला के एक लेयर बनाया जाए तो यहाँ पर आपको लेयर में जाके फ्लैटन इमेज करना पड़ेगा। तो इसमें आपका थोड़ा सा समय लगेगा। तो उसके लिए क्या करना है आपको, सिंपली इसको इस लेयर को पहले इधर साइड में कर लेता हूँ मैं, और यहाँ पर आप इसको फ्लैटन इमेज करेंगे तो यहाँ पे देखना दोनों लेयर, कितना भी लेयर ओपन रहेगा ऑटोमेटिक से उसको जेपीजी बना देगा, एक फ्लैटन इमेज बना देगा। यहाँ पे ऐसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए एक बार में ये ऑटोमेटिक से मिला करके एक लेयर में कन्वर्ट कर दिया इसको, यानी कि इसको फोटो को लॉक कर दिया। तो ये होता है फ्लैटन इमेज। यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक एक्शन और यहाँ पे दिख रहा है हेयर ब्लैक। हेयर ब्लैक में हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक ब्रश आ जाएगा और यहाँ पर आप किसी भी जगह पे जैसे हेयर है तो यहाँ पर कुछ इस प्रकार से आप हेयर को अपना ब्लैक कर सकते हो। ठीक है, यहाँ पर इस प्रकार से हेयर आपका ब्लैक हो जाएगा। तो जहाँ जहाँ आप लगाओगे इसे कुछ इस प्रकार से, आप जितना बार लगाओगे उतना ज़्यादा यहाँ पे हेयर आपका ब्लैक हो जाएगा। ठीक है, तो ये हो गया सिंपली हेयर ब्लैक ऑप्शन। ठीक है, अब यहाँ पे बारी आता है, आप यहाँ पर देख सकते हो ये भी इसी के ऊपर लिप कलर को अभी लगा के दिखाएंगे। यहाँ पर आप देखेंगे कि नीचे में एक लिखा हुआ लिप कलर चेंज। अगर आप अपने लिप का कलर को यहाँ पे चेंज करना चाहते हो तो सिंपल से आपको लिप कलर ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ पे पूरी फोटो आपका रेडनेस टाइप का हो जाएगा। ठीक है, तो आपको सिंपल क्या करना है, कीबोर्ड में कंट्रोल आई प्रेस करना है, फोटो आपका नॉर्मली वही हो जाएगा जो पहले से था। उसके बाद क्या करना है, यहाँ पर देख सकते हो यहाँ पर आपको अपने लिप के ऊपर यहाँ पे ये ब्रश ऑटोमेटिक आ जाएगा, आपको लिप के ऊपर इस प्रकार से ड्रॉ कर देना है। देख सकते हैं कि यहाँ पे अभी हमने लिप के ऊपर ड्रॉ कर दिया और बड़े ही आसानी से यहाँ पर देख सकते हो कि फंटेस्टिक तरीका से हमारा लिप का कलर चेंज हो चुका है। अगर आप चाहते हो कि इस कलर को चेंज करके कोई दूसरा कलर लिप का कलर होना चाहिए था तो यहाँ पे लेयर को जब आप ओपन करेंगे यहाँ पे आपको रेड कलर का एक आपको यहाँ पे दिखेगा ऑप्शन, इस पर आप डबल क्लिक करेंगे, फिर यहाँ से आप चाहो जो भी कलर आप चाहो यहाँ से आप ले सकते हो। बड़े ही आसानी से आप यहाँ पर चेंज कर सकते हो। तो फिलहाल यहाँ पर मैं इस कलर को लगा दिया हूँ और चाहो तो आप रेड कलर को भी सिलेक्ट कर सकते हो कुछ इस प्रकार से। दोस्तों अगर आप वीडियो को यहाँ तक आप देख चुके हैं तो मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हैं और इसी टाइप के वीडियोस को देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। दोस्तों यहाँ पर जो लाल कलर का बटन दिख रहा है उसको आप जरूर टैप करें। अभी यहाँ पर आप देख सकते हो कि यहाँ पे पिंपल रिमूव का एक एक्शन फाइल आपको दिख रहा होगा। इस पर हम जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद ऑटोमेटिक से यहाँ पर कोई भी फोटो के ऊपर एक ब्रश आपको दिखेगा और आपको क्या करना है कि इसका साइज को थोड़ा सा अपने पिंपल जितना बड़ा होगा उतना हिसाब से आपको अपने यहाँ पे ब्रश को बढ़ाना पड़ेगा साइज को। उसके बाद यहाँ से क्या करेंगे, अल्ट को इस प्रकार से प्रेस करेंगे और किसी भी खाली जगह पे, यहाँ पे जैसे कि इस जगह पे आपका यहाँ पे देख सकते हो, मैं पहले जूम करता हूँ फोटो को और यहाँ पर देख सकते हो कि यहाँ पे हमारा पिंपल है, थोड़ा सा दाग टाइप का, डार्कनेस टाइप का है और यहाँ पर डार्कनेस नहीं है। तो इस पर हम इस जगह क्लिक, यहाँ पे अल्ट प्रेस करेंगे कीबोर्ड में तो यहाँ पे कुछ प्लस टाइप का साइन बन जाएगा। तो इससे क्या होगा कि यहाँ पे इसका यानी कि इस पार्ट को उठा करके इस पर पेस्ट करना है या तो इसको यहाँ पे कॉपी करना है। यहाँ पे जैसे ही क्लिक करेंगे इस पार्ट को यहाँ पे हमने उठा लिया और यहाँ पर हम छोड़ देंगे, देख रहे हो। फिर यहाँ से क्लिक किया और यहाँ से छोड़ दिया, यहाँ से अल्ट प्रेस करके क्लिक किया और यहाँ पे छोड़ दिया, फिर यहाँ पे अल्ट करके क्लिक किया और यहाँ छोड़ दिया, कुछ इस प्रकार से। इसको आपको रेंडमली कुछ इस प्रकार से आपको टचअप कर देना है, ठीक है। आप बड़े ही आसानी से आप अपने पिंपल्स को भी यहाँ से रिमूव कर सकते हो। तो ये हो गया आपका शॉर्ट कमांड, आपको सेटिंग करना नहीं पड़ेगा, ऑटोमेटिक से आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे जैसे इस जगह दाग है साइड में क्लिक किए, यहाँ पे छोड़ दिए, यहाँ पे साइड में दाग है, इधर हम क्लिक कर दिए, यानी अल्ट प्रेस करके आपको क्लिक करना है और यहाँ पे इस प्रकार से छोड़ दिया हमने, देख सकते हो, ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से आप बड़े ही आसानी से अपने फोटो के ऊपर का पिंपल्स को रिमूव कर सकते हो। तो ये हो गया हमारा पिंपल रिमूव के बारे में। चलिए अब बात करते हैं, यहाँ पे नीचे लिखा हुआ आपके पास एक, यहाँ पे लिखा हुआ है टीथ वाइट। तो टीथ वाइट का यहाँ पे एक मैं यहाँ पे फोटो ले लेता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो कि हमारे पास यहाँ पे एक दांतों का एक फोटो है। यहाँ पर सिंपल हम क्या करेंगे, इस टीथ वाइट पे ऊपर हम क्लिक कर देंगे। यहाँ पर देख सकते हो पूरी का तरीका से हमारा फोटो यहाँ पे वाइटनेस हो गया है। और इसको क्या करना है, उसके बाद आपको कंट्रोल आई प्रेस करना है, इन्वर्ट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पर ऑटोमेटिक से एक ब्रश आपके पास सेलेक्ट रहेगा। उसके बाद आपको क्या करना है, अपने दांतों के ऊपर से फटाफट से इसको चला देना है। दांत यहाँ पे वाइट हो चुका है। अब इसका एग्जांपल हम आपको दिखाते हैं। विंडो में जाके अपने लेयर पैनल को ओपन कीजिए और यहाँ पर देख सकते हो कि इसको हम हाइड करता हूँ तो पहले कुछ इस प्रकार से था और अभी कुछ इस प्रकार से है। पहले और अभी में जो आपको अंतर दिखा, ये होता है दांत को वाइट करने का तरीका। यहाँ पर आप सीख चुके होंगे कि दांत को वाइट कैसे करते हैं। चलिए अब बारी आता है यहाँ पे फोटो बॉर्डर का।
इसी फोटो के ऊपर अभी हम फोटो बॉर्डर आपको लगा करके दिखाता हूँ। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो फोटो बॉर्डर है, इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, यहाँ पे टूल्स बार में आपको दिखेगा फोटो बॉर्डर का, इस पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद यहाँ पर ऑटोमेटिक से आपके पास एक स्ट्रोक का ऑप्शन खुलेगा। यहाँ पर आप जितना भी चौड़ा बॉर्डर लेना चाहते हो उतना पिक्सल आप यहाँ से बढ़ा देंगे। कलर यहाँ पे जिस भी कलर में आप फोटो बॉर्डर लेना चाहते हो करके ओके कर देना है, यहाँ पे आपका बॉर्डर लग जाएगा। अभी आप इस पे आप संतुष्ट नहीं हुए तो और कंट्रोल अल्ट और जेड प्रेस करेंगे तो ये आपका अंड हो जाएगा। फिर से आप यहाँ पर क्लिक करें फोटो बॉर्डर पे और यहाँ से आप अपना फिर से यहाँ से कोई भी साइज का बॉर्डर ले सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। तो यहाँ पर हमारा बॉर्डर कुछ इस प्रकार से बड़े ही आसानी से ले सकते हैं आप। फोटो का बॉर्डर का साइज लेने के लिए वही पिक्सल आपको कम कर या ज़्यादा करना पड़ेगा। चलिए अब सब कुछ तो यहाँ पे हमने बता दिया आपको सभी ऑप्शन के बारे में। और अब बात करेंगे कि यहाँ पर हम साइज कैसे क्रिएट कर सकते हैं, यानी पासपोर्ट साइज या ए फोर साइज, जो भी साइज है हम आपको अभी डिटेल्ड में बताता हूँ। जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हो मैं एक फ़ोटो ले आया हूँ एग्जाम्पल में आपको बताने के लिए। और सबसे पहले यहाँ से अगर हम कोई भी साइज लेना चाहते हैं, जैसे कि मान को चलो मैं यहाँ पे फोर सिक्स में, यहाँ पर आप देख सकते हो फोर सिक्स में बारह फोटो अगर मैं बनाना चाहता हूँ तो सिंपल आपको इस पर क्लिक करना है। क्लिक करते ही आप यहाँ पर देखेंगे कि आपके पास एक यहाँ पे क्रॉप का ऑप्शन आपको दिखाई देगा, जो कि ऑटोमेटिक से यहाँ पे एरिया को सेलेक्ट किया हुआ है। आपको क्या करना है, सिंपल से इसको छोटा कर देना है, ठीक है। छोटा करके किसी भी फोटो के ऊपर आप जैसे साइज करना चाहते हो तो इसको अपने अनुसार इसको छोटा कर देना है और ऑटोमेटिक से आपको अपने कीबोर्ड में इंटर प्रेस करना है। इंटर प्रेस करते ही आप यहाँ पर देख सकते हो कि आपका यहाँ पे साइज बन के तैयार हो चुका है, जैसे कि आप देख सकते हैं बड़ी ही आसानी से। चलिए हम एक एग्जांपल के लिए एक और पिक्चर में लेता हूँ। यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हो कि ए फोर में दो फोटो और चार फोटो है। अभी हम बीच में इसको छोड़ दिया था, तो ए फोर में फोर फोटो पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो ऑटोमेटिक से देख सकते हो फिर से वही प्रक्रिया यहाँ पे ऑटोमेटिक से हमारा इसको छोटा करना है। फोटो को जब भी कुछ इस प्रकार से दिखेगा तो आपको छोटा करके देखना है कि यहाँ पर आपका क्रॉप का एक एरिया सिलेक्शन किया हुआ है। आपको क्या करना है, इसको छोटा कर देना है। किसी भी जगह से इसको छोटा कर सकते हैं आप, कहीं नहीं भागेगा ये, क्योंकि इसका साइज लॉक है। अब इसको इसको छोटा करके इस प्रकार से लगा देंगे और इस पर इंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हो कि ए फोर में ऑटोमेटिक से यहाँ पे चार फोटो हमारा यहाँ पे डिवाइड करके दे दिया है, ठीक है। और ये साइज आपका फोर सिक्स में डिवाइड हुआ है। चलिए हम अभी इसको भी क्लोज कर देते हैं और अब यहाँ पर हम देखते हैं कोई और साइज के बारे में। अब जैसे कि यहाँ पे मोटा मोटी हमने साइज बता दिया आपको, और एक और साइज लेता हूँ मैं, जैसे कि अब यहाँ पे आ, मैं यहाँ पे ले लेता हूँ पासपोर्ट ज्वाइंट बत्तीस फोटो, ठीक है। आप इस साइज को भी ले सकते हैं। इस साइज में क्या होता है दोस्तों कि थोड़ा सा चौड़ा फोटो होना जरूरी है, तो आप उसे ले सकते हो। जैसे कि आप ज्वाइंट फोटो अगर बना रहे हो तो ज्वाइंट फोटो के लिए बेस्ट है। अभी हम ज्वाइंट फोटो को भी आपको दिखा देंगे। सबसे पहले पासपोर्ट साइज के अब यहाँ पे ए फोर साइज का बात करता हूँ, अड़तालीस फोटो का। इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप यहाँ पे देख सकते हो डबल एक कॉपी बनेगा। फर्स्ट वाले कॉपी पे आपको बड़ा कर लेना है और इस प्रकार से आपको छोटा करना है। छोटा करने के बाद ये वाला माउस, ये जो आपका क्रॉप का जो एरिया है इसे छोटा करके कुछ इस प्रकार से रख लेना है और यहाँ से इसे छोटा कर देना है कुछ इस प्रकार से, और फिर यहाँ से आपको एंटर दबाना है और ऑटोमेटिक से आपका यहाँ पे अड़तालीस फोटो बना करके आपको दे देगा आपके ए फोर साइज के पेपर में। ठीक है, तो यहाँ पर देख सकते हो कि ए फोर साइज के पेपर में हमारा अड़तालीस फोटो बन के तैयार हो चुका है। अब इसको आप डायरेक्टली प्रिंट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हो कि हमारे पास कुछ इस प्रकार से ज्वाइंट फोटो है। अब इसका साइज कैसे बनाएंगे, तो यहाँ पर भी हमने ऑप्शन दे रखा है। अब यहाँ पे ज्वाइंट फोटो है तो यहाँ पे ज्वाइंट फोटो अगर आप फोर सिक्स में आठ फोटो बनाना चाहते हो तो वो भी आप ले सकते हो। आप ज्वाइंट फोटो या फोर साइज में चार फोटो लेना चाहते हो तो वो भी आप ले सकते हो। और यहाँ पे बत्तीस फोटो लेना चाहते हो तो वो भी आप ले सकते हो। अभी हम फिलहाल फोर सिक्स में आठ फोटो के बारे में लेना चाहता हूँ तो यहाँ पे passport size joint photo eight photo के ऊपर आपको क्लिक करना है। आप क्लिक करते ही आपके पास यहाँ पे दो कॉपी बनेगा, तो ऊपर में आपको ऊपर वाला कॉपी को आपको बड़ा कर लेना है इस प्रकार से। बड़ा करने के बाद इसको थोड़ा सा छोटा करेंगे, ठीक है। और ये एरिया जो है आपका क्रॉप का यहाँ पे ऑटोमेटिक सिलेक्शन है, इसको यहाँ से अपने फोटो के अनुसार आपको छोटा कर देना है। कुछ इस प्रकार से आपको छोटा करना है। छोटा करने के बाद आपको जितना भी एरिया को सिलेक्शन करना है उसे यहाँ पर आप सिलेक्शन कर ले और सिलेक्शन करने के बाद थोड़ा सा इसको इस प्रकार से आपको सेंटराइज कर लेना है और जितना भी साइज आपको रखना चाहते हो आप। और उसके बाद आपको क्या करना है, इंटर प्रेस करना है। इंटर प्रेस करते ही यहाँ पर आप देख सकते हो कि आपका ज्वाइंट फोटो यहाँ पे तैयार हो चुका है। तो यहाँ पर हमने सभी आपको साइज के बारे में बता दिया, सभी एक्शन को कैसे कैसे प्ले करना है उसके बारे में हमने आपको बता दिया, ठीक है। अगर आपका कोई भी एक्शन काम नहीं करता है तो सिंपली आप यहाँ पे फ्लैटन इमेज करने के बाद अगर आप किसी भी इमेज के ऊपर यानी किसी भी इमेज के ऊपर कोई भी एक्शन आप चलाना चाहते हो तो वो ईजिली वर्क करेगा। दोस्तों I hope आपने देखा कि कैसे आप अपने एक्शन फाइल को यूज कर सकते हो, जो कि बहुत ही आसान तरीके से और बहुत ही अलग ही लेवल का आपको एक्शन देखने को मिला होगा। चलिए दोस्तों अब हम बात करते हैं कि कैसे आप अपने एक्शन फाइल को डाउनलोड कर सकते हैं। दोस्तों अब हम आपको बताते हैं कि इसको डाउनलोड कैसे करना है। डाउनलोड करने के लिए यहाँ पर आप टाइटल्स को देख पा रहे होंगे, ये हमारा वीडियो का टाइटल है और उसके नीचे आपको यहाँ पे सी मोर का ऑप्शन मिलेगा, ये डिस्क्रिप्शन हमारा खुल जाएगा। उसके बाद यहीं पर आपको मेरा नंबर भी, कॉन्टैक्ट नंबर भी मिलेगा और उसके बाद उसके नीचे आपको यहाँ पे मिलेगा एक्शन फाइल डाउनलोड। उसके नीचे आपको एक ब्लू कलर का लिंक मिलेगा, इस पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपको न्यू टैब ऊपर में आपका खुल जाएगा और यहाँ पर आपको दिखने लगेगा एक आपके पास इस टाइप का इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पर आपको face clean and photo all action का एक ऑप्शन मिल जाएगा, जहाँ पर आपको ये पंपलेट्स भी मिलेगा एक्शन फाइल का, जिसको आप देख सकते हैं कि कौन कौन सा एक्शन आपको मिलने वाला है। उसके बाद यहाँ पर आपको टाइटल तो मिलेगा ही, उसके नीचे आपको मिलेगा यहाँ पे प्राइस उसका, और ये प्राइस आपका जो है डिस्काउंट होके वन नाइन्टी नाइन रुपीज़ का है, और लेकिन यहाँ पर आपको इसमें सेविंग्स भी हो रहा है। तो यहाँ पर आपको बाय now पे क्लिक करना है, और बाय now पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर कस्टमर का इन्फॉर्मेशन पूछेगा आपको, जैसे कि नाम हो गया और लास्ट नेम हो गया, उसमें आपका ईमेल आईडी हो गया और मोबाइल नंबर्स भी हो गया। दोस्तों इस सभी चीज़ों को फिल कर दें, और ईमेल आईडी जब आप डालेंगे तो सही डालना, क्योंकि ईमेल आईडी में भी आपका लिंक आता है, और उसके बाद ईमेल आईडी से भी लिंक आप डाउनलोड कर सकते हैं सॉफ्टवेयर का। और मेक पेमेंट पे आप क्लिक करेंगे, और जैसे ही मेक पेमेंट पे क्लिक करेंगे तो थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ेगा, और यहाँ पर आपको आपके पास एक क्यूआर कोड खुलेगा। चाहे तो आप फ़ोन पे गूगल पे के माध्यम से भी क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर सकते हैं। और यहाँ पे सत्ताईस रुपये आपको कन्वेंसी चार्ज लग रहा है दोस्तों, जैसे कि किसी भी प्रोडक्ट में टैक्स होता है तो वो टैक्स आपको पे करना ही पड़ेगा। तो यहाँ पे दो सौ छब्बीस रुपये आपको टोटल लगेंगे। उसके बाद आपको यहाँ पे भीम यूपीआई सभी ऑप्शन तो आपको मिलेगा ही। उसके बाद मेक पेमेंट ऑप्शन यहाँ पे आपको मिलेगा, ठीक है। यहाँ पे ऑप्शन पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे यहाँ पे कई सारे ऑप्शन खुलेगा, नेट बैंकिंग हो गया, वॉलेट हो गया, एनईएफटी, बैंक ट्रांसफर, किसी भी माध्यम से पेमेंट कर सकते हैं। सबसे बेस्ट ऑप्शन होगा कि आप फ़ोन पे का यूज करें और गूगल पे, पेटीएम, यूपीआई का आप यूज कर सकते हैं, ज़्यादा बेटर होगा। तो आप डायरेक्टली स्कैन करेंगे और यूपीआई पिन डालेंगे और आपका यहाँ पे पेमेंट हो जाएगा। पेमेंट होने के बाद कुछ इस प्रकार से आपको thanks for download my action ऐसे करके लिखा हुआ आएगा, और यहाँ पे हमारा कॉन्टैक्ट नंबर भी आपको दिखाई देगा, जिसको आप कॉल या व्हाट्सएप कर सकते हो अगर आपको कोई भी दिक्कत होता है तो। नीचे में आपको यहाँ पे दिखेगा व्यू ऑर्डर डाउनलोड, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके पास एक और ऑप्शन खुलेगा, और उसके नीचे आपको यहाँ पे ऑर्डर स्टेटस में कंप्लीट दिखेगा। उसके नीचे आप जाएंगे तो यहाँ पर आपके पास यहाँ पे जैसे कि नीचे देख सकते हो छोटा सा एक बटन दिख रहा है डाउनलोड का, उस डाउनलोड बटन पे आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपका फाइल डाउनलोड हो जाएगा। अगर आप क्लिक करने से डाउनलोड नहीं होता है तो एक दो बार ट्राई करने के बाद आप अपने जिस ईमेल आईडी को आपने डाला है उस ईमेल आईडी पे जाएंगे और वहाँ से आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे। उसके बाद सीधा आप डाउनलोड्स पे जाएंगे और यहाँ पर डाउनलोड्स में आपको सी फोल्डर्स में आपको जाना है। तो यहाँ फोल्डर्स में आप जाएंगे तो कुछ इस प्रकार से जिप फाइल आपको दिखाई देगा और इस टाइप का जिप फाइल को इसको कट करके आपको कहीं सेपरेट जगह पे लेके चले जाना है। फिलहाल मैं इसको अभी डेस्कटॉप में पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पर देख सकते हैं कि डेस्कटॉप में हमारा ये फोल्डर सब पेस्ट हो गया है। इसको राइट क्लिक करके यहाँ पे एक्सट्रैक्ट फाइल करना है उसको, ठीक है। जैसे ही आप एक्सट्रैक्ट फाइल पे क्लिक करेंगे उसके बाद यहाँ पर आपको सिर्फ ओके करने का ऑप्शन मिलेगा, तो यहाँ पर आप नीचे में एक्सट्रैक्ट ओके कर देना है। उसके बाद आपको यहाँ पर एक फोल्डर्स दिखाई देगा, इस फोल्डर्स पे आपको डबल क्लिक करना है, यानी कि इस फोल्डर को आपको ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे दिखेगा कई सारे एक्शंस आपको देखने लगेगा। इन सभी एक्शंस को अब बारी आता है इसको लोड करने की। तो लोड करने के लिए आपको सबसे पहले फोटोशॉप को ओपन कर लेना है। फोटोशॉप आपका यहाँ पर ओपन हो जाएगा। ये हमारा सेवन पॉइंट जीरो वर्जन का है।
जैसे ही ये फोटोशॉप ओपन हो जाएगा तो आपको क्या करना है, विंडो में यहाँ पे विंडो मेन्यू में क्लिक करना है और यहाँ पर आपको एक्शंस पे क्लिक करना है। इस एक्शन बटन पे जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपके पास एक्शंस का एक पैलेट खुल जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा इस एक्शन पैलेट्स में, यहाँ पे छोटा सा एक ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नीचे में आपको दिखाई देगा आपको यहाँ पे क्लियर ऑल का। तो क्लियर ऑल का ऑप्शन तभी दिखता है जब यहाँ पे कोई ना कोई एक्शन आपके फोटोशॉप में लोड होता है, तो आपको क्लियर कर लेना है। उसके बाद इस बटन मोड को आपको हटा देना है। उसके बाद क्या करना है, इस पर आपको ये जो एक्शन फाइल है इसका फोल्डर को थोड़ा सा छोटा करेंगे। उसके बाद इन सभी एक्शंस को कंट्रोल ए की मदद से ऑल सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद सीधा एक साथ पकड़ के इसको ड्रैग कर देना है फोटोशॉप में। यहाँ पर आपके पास सभी एक्शंस का लिस्ट दिखने लगेगा। छोटा सा ऑप्शन जो ऊपर में दिखता है वहाँ पर आपको फिर से क्लिक करना है और यहाँ पर आपको बटन मोड में क्लिक कर देना है। यहाँ पर आपका बटन मोड में ये क्लिक हो जाएगा। अब यहाँ पर आपका एक्शन तैयार है इसको यूज करने के लिए। दोस्तों एक्शन फाइल डाउनलोड करने के लिए आपको दो सौ सत्ताईस रुपये का जो चार्ज है उसे आपको पेमेंट तो करना ही पड़ेगा दोस्तों, क्योंकि बात यह है कि इस एक्शन को बनाने में आठ से दस लोगों की टीम होती है, उन सभी लोग मिल के इन एक्शन को तैयार करते हैं। और इन सभी एक्शन को मैं चाहता हूं कि आप सभी के साथ शेयर किया जाए और शेयर करने के लिए आपको थोड़े से कुछ पैसे देने पड़ते हैं, यानी कि सौ दो सौ रुपये का अमाउंट है, उसे अगर आप पेमेंट कर देते हो तो आपको ये एक्शन मिल जाता है। और ऐसे एक्शन अगर आप एक एक एक्शन यूट्यूब पे लेने जाओगे तो आपको मुश्किल से वन हंड्रेड करके एक एक एक्शन का लगेगा। और यहाँ पे हम थर्टी थ्री एक्शन आपको प्रोवाइड कर रहे हैं, यानी कि पूरे अगर आप इस प्रकार से लेने जाओगे तो हज़ार, पंद्रह सौ, दो हज़ार से भी ज़्यादा लग जाएंगे आपको। लेकिन यहाँ पर आपको एक साथ बल्क में मिलेगा दो सौ सत्ताईस रुपये में ये पूरे एक्शन आपको मिल जाएगा। दोस्तों वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक्शन फाइल का लिंक मिलेगा, वहां से आप क्लिक करें और पेमेंट करें और इजीली आप डाउनलोड करें।
To change your.